नमस्कार दोस्तों इंपलेक अबर चैनल के एक और नए वीडियो में आप सभी दोस्तों का फिर सी एक बर स्वागत हैं दोस्तों आज के इस वीडियो में EPS 95 पेंसन धारकों के लिए पिछले दो-तिन दिनों में नएसी रश्टी संगर समिती और अन्य जो भी अपडेट्स यहां पर आये हैं उन्ही को लेकर यहां पर हाजिर हुए है आज के इस वीडियो में 6-7 ऐसे अपडेट्स हैं जोकी EPS 95 पेंसन धारकों को यहां पर जानना जरूरी है कि उनकी EPS 95 पेंसन को लेकर क्या कुछ यहां पर चल रहा है क्या प्रोसेस चल रही है क्या प्रकरिया चल रही है तो चली जानते है बारी बारी करके in अपडेट की बारे में उन्हें आपर ग्यापनसों पाए समिती के मंडली समनव्यक समसूल हसन सिद्धिक जी ने बताया कि इस संबन्द में राष्टी संगर समिती ने राष्टी अद्धिक्ष माननी कमांडर असोक राओ जी के साथ लगबग 50 सांसदों ने EPS 95 पेंसंदार को की मांगो को लेकर कोशेरी समिती की सिपार उसे को अनुरूप 7500 प्लस डी और मांगई भत्तव चिकित्सा सुईदा के संबन्द में सरकार को ग्यापन दी है सांसद ने बताया कि इस प्रकरण में उनकी जानकारी में है कि मैं आगामी लोगसभा सत्र में इस ममले को उठाओं जिला सचिव सुर्य प्रकास मिस्रा जी सत्य प्रकास अवस्ति जी भी यहाँ पर इस समय ग्यापन सौपते समय उपस्तित थे जोस्तो अगली खबर है EPS 95 पेंसन दारगों के लिए ही पेंसन वर्ति के मांग को लेकर एजिटेशन कमीटी के प्रतिनिदी मंडल ने गुरुवार को सांसद स्री सत्य देव पचोरी जी को यहाँ पर ग्यापन दिया है कमीटी के राष्टी सलाकार राजेश कुमार मिश्रा वा राष्टी सजीव ओम संकरती वाजिरी जी ने यहाँ पर बताया कि EPS 95 पेंसन दारगों को कोश्यारी कमीटी की अनुसंसा क्या नुरूप निवनितम पेंसन 1000 रुपई से बढ़ा कर 7500 रुपई महंगाई बता के साथ यहम चिकित सा सुईधा दी जाए उन्होंने बताया कि 1995 के बाद से पेंसन में बढ़ोत्री नहीं हुई है बढ़ती महंगाई में दी जा रही रासी बहुत कम है पेंसन बड़ोत्री को लिए कई बार संबंदित अधिकारियों से संपर किया जा जुका है सांसद ने प्रतिनेदी मंडल को आश्वासन दिया कि वित्त मंत्री वसरम मंत्री को पत्र लिखने के साथ ही नियत 377 के तहत लोकसभा में भी मामला को उठाएंगे और EPS 95 पेंसन धारकों की मांगों को जल्द से जल्द पूर्ण करवाने में समिति का सयोग करेंगे जोस्तो अगली कबर निकल कर आ रही है अमपुजुगई तहसील से जो कि EPS 95 राष्टी संगर समिति की बैठक यहां पर 20 जिनवरी को संपन हुई इसमें संकर महाराज वंजारी चात्रवास में यह बैठक संपन हुई थी बैठक में महाराष्टा के अद्द्यक्ष स्री A.N. अमबेटकर, बीड जिला अद्द्यक्ष स्री हकेम भाई, केंद्री कारेकारनी सदस्य स्री हिम्मत रावधी स्मुख, N.C. के वरिष्ट निता स्री D.M. पाटिल जी और अन्य यहां पर उपस्तित थे समिती के अद्द्यक्ष ने भासन में देज भर में राष्टी संगर समिती के चल रहे कारे से सदस्यों को अउगत कराया और फरवरी 2021 तक सकारात्माग निर्नाई नही लेने पर सभी को अगले तियूर आंदलन के तयार होने को का अंबिजुगई सुगर फ्रेक्टरी जुनियन के लगभग पांसो सदस्य राष्टी संगर समिती में सामिल हुए और माननी कमांडर अजोक राउज जी के नेत्रत्व में कारे करने का फैसला यहां पर लिया है दुस्त अगली ख़बर निकल कर आ रही है वेस्ट बंगाल से वेस्ट बंगाल में एनसी राष्टी संगर समिती के लिडरों की ओर से आल एंडिया प्रेसिडेंट C2, C2 एक राश्टी संगठन है मजदूरों का इनको ए प्रेसिडेंट को यहाँ पर गयापन दिया गया है और इनसे EPS 95 पेंसन धारकों की मांगों के समर्थन में अपनी आवाज उठाने के लिए यहाँ पर कहा गया है C2 एक राश्टी लेवल का बहुत बड़ा यहाँ पर संगठन है जो की टॉप 10 मजदूर संगठनों में से एक है दोस्तो अगली खबर निकल कर आ रहे है राश्टी संगर समिती उत्तर प्रदेश से राश्टी संगर समिती उत्तर प्रदेश की आगामी बैठक 24 जनवरी 2021 दिन रविवार को 11 बजे इस्थानी खूल भासकर आसरम क्रसी एंटेक कॉलेज के सामने पेट्रूल पंप के बगल में राम बलाग फ्लाइ ओवर के नीचे यहां पर की जानी है और इस बैठक के अगवाई के लिए इस बैठक में सामिल होने के लिए प्रांती अध्यक्ष प्रदीप स्रिवास्तो जी की ओर से सभी EPS 95 पेंसन धारकों को आमंत्रेद किया गया है दूस्तो अगली खबर निकल करा रही है राष्टी संगर समेती बरेली की ओर से दिनांक 19 जनवरी 2021 को जीला मंडल कमेटी बरेली की मासिक बैठक पुराने बस स्टेंड रोडवेज बरेली पर आयोजीत की गई थी जिसमें राष्टी कमेटी के पेंसन बढ़ोत्री हैतों किये जा रहा है प्रयासों को सभी EPS 95 पेंसन धारकों से यहाँ पर चर्चित किया और राष्टी संगर समिती भरेली की ओर से राष्टी नेत्रत्व माननी कमेंडर असोक राउजी से गुजारिस की गई है कि वह जल्दी से जल्दी EPS 95 पेंसन की बढ़ोत्री पर कोई बढ़ा कदम ले या तो फिर हमें अनिस्चित कालिन अंदुलन के लिए दिल्ली मर बैठने के लिए एक बड़ा अंदुलन करने के लिए अनुमती दे तो दोस्तों ये थे कुछ 6-7 अफडेट जो EPS 95 पेंसन धारकों के लिए पिछले 4-5 दिनों में यहाँ पर आए इनको सभी को एक ही वीडियो में एक ही बार आपको जो है यहाँ पर coverage करके हमने आपको एक वीडियो में यहाँ पर दे दिया है I hope कि आज कि इस वीडियो में दी गई यह जानकारी NAC रश्टी संगर समिती के और से किये जा रहा है प्रयास आपको पसंद आये होंगे यह वीडियो यह जानकारी आपको अच्छे लगी हो तो वीडियो को लाइक सेर चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा EPS 95 पेंसन बढ़ोतरी को लेकर आपके कोई सुझाओ तो भी कमेंट्स में आप कर सकते है मिलते हैं आप से नेक्ट टूडियो में किसी जानकारी के साथ तब तक के लिए बने रही है Employee Cover चैनल के साथ जय हिंद वन्दी मातरम